So welcome to my channel result hundred दोस्तों। तो आज हम लोग शुरू करने वाले हैं most important question in F M E M, ठीक है, फंडामेंटल मैकेनिक्स, जो कि हमारे फर्स्ट सेमेस्टर में है, ठीक है। तो ये किसी के फर्स्ट सेमेस्टर में होगा, किसी के सेकंड सेमेस्टर में होगा, फर्स्ट ईयर में, ठीक है। तो इसमें हम लोग जितने भी यूनिट वाइज important question हैं मैंने बना के रखे हैं, तो हम लोग देखते हैं, ठीक है, यूनिट वाइज। तो सबसे पहले यूनिट में आपका आता है types of beam under various load, means जितने भी बीम्स के टाइप्स होते हैं, ठीक है। और ठीक है, इसको इसको आप पढ़ के चले जाइएगा एक एक एग्जांपल। फिर shear force and bending moment diagram, ठीक है, शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट का डायग्राम, और shear force and bending moment in beams कैसे लगते हैं, ठीक है, एग्जाम्पल न्यूमेरिकल जितने भी आप सॉल्व करके जाइएगा। फिर आता है relationship between loads, shear and bending moments, इन तीनों के बीच में जो रिलेशनशिप का इक्वेशन बना हुआ है आप उसको जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है। तो ये तीन क्वेश्चन यूनिट वन में मोस्टली IMPORTANT question है, आपको इस तीनों में से कोई ना कोई एक या दो या तो हो गए सो हो सके तो तीनों मिल जाए, ठीक है। ये मोस्ट IMPORTANT question, तो आप इन तीनों को पढ़ के हंड्रेड परसेंट जाना है, ठीक है। फिर आता है यूनिट टू में, तो यूनिट टू में construction and working of two stroke and four stroke of S I and C I engine. S I के लिए भी दोनों के लिए अलग है, सी आई के लिए भी दोनों के लिए अलग है, तो आप उसको पढ़ के जाना ही जाना है, ठीक है। फिर आता है difference between merit and demerit and also dry bulb and wet bulb. Dry bulb and wet bulb के बारे में पढ़ के जाइएगा। डीमेरिट्स एंड मेरिट्स ऑफ, इसमें क्वांटम में आपको क्वेश्चन मिल जाएंगे कुछ टॉपिक्स पे मेरिट्स एंड डीमेरिट्स के, तो आप उनको पढ़ के चले जाइएगा। कभी किसी पे पूछ देता है, कभी किसी पे पूछ देता है, तो इन जितने भी आपको मेरिट्स एंड डीमेरिट्स के क्वेश्चन मिलेंगे आप पढ़ के जाइएगा। फिर आता है concept of heat pump, heat pump का क्या कॉन्सेप्ट है उसको आपको पढ़ के जाना है, ठीक है। फिर आइए यूनिट थ्री में, तो यूनिट थ्री में आपको आता है Newtonian and non Newtonian fluid, जितने भी हैं, जितने भी टाइप्स हैं उसके, जितने भी इसका डेफिनेशन आपको बनेगा, जितने फिगर बनेंगे आप उनको तैयार करके जाइएगा, ठीक है। फिगर मोस्टली आप तैयार करिएगा, इस इस सब्जेक्ट में आपको फिगर ही कम से कम बनाना है। कम से कम अगर आप जा रहे हैं बत्तीस पेज की आपको कॉपी मिलेगी, तो कम से कम आप इतना रहे कि हर क्वेश्चन में फिगर हम डेवलप कर पाएँ, ठीक है। अच्छे से टाइप्स भी पूछ रहा है तो टाइप्स को भी अच्छे से एक्सप्लेन कीजिए, ठीक है। वन बाई वन करके टाइप्स को एक्सप्लेन कीजिए, जैसे लगे फिगर टाइप में आपने एक्सप्लेन किया तो वो थोड़ा अट्रैक्ट करता है नंबर देने पे, ठीक है। तो आपको जैसे जितना भी हो सके फिगर टाइप में बनाना है। फिर आता है फ्लूइड मैकेनिक्स एंड फ्लूइड, ठीक है, फ्लूइड की क्या मैकेनिक्स है, ठीक है, और टाइप्स ऑफ फ्लूइड हो गया, ठीक है, ये आपको पढ़ के जाना है। फिर continuity and Bernoulli equation and its application, means continuity equation और बर्नौली इक्वेशन, ठीक है, इसको और इसके एप्लीकेशन को पढ़ के जाना है, ठीक है।
फिर आता है hydraulic turbine and pump classification, turbine के बारे में पढ़ के जाना है, पंप क्लासिफिकेशन, इसके फिगर फिगर आप हंड्रेड परसेंट गारंटी आपको तैयार करके ही जाना है। आप फिगर से ही आप क्या कर सकते हैं, थ्योरी को एक्सप्लेन कर सकते हैं, तो फिगर तो तैयार करके ही आपको जाना है। फिर आता है concept of measurement and measurement of pressure, ठीक है। फिर आता है concept of accuracy and error in measurement, जो भी एक्यूरेसी और एरर के क्वेश्चंस जो भी बनते हैं क्वांटम में आपके दिए दिए रखे होंगे, और फिर जो टीचर ने आपको कराया होगा, अगर आपके पास नहीं होगा तो आप बिल्कुल मैसेज कर सकते हैं कमेंट बॉक्स में, आप कमेंट कीजिए, मैं आपको बिल्कुल प्रोवाइड करा दूंगा लिंक, ठीक है। फिर आता है basic of open and close loop, ठीक है, कंट्रोल विथ एग्जाम्पल, जो भी आपके open and close loop control है उसके एग्जाम्पल के साथ जो भी आपकी थ्योरी होगी, जो भी फिगर बन रहा होगा उसको आपको तैयार करना है। फिर आता है elements of control system and system of geometrical limit, means geometric limits और कंट्रोल सिस्टम के जो भी एलिमेंट्स हैं या फिर सिस्टम्स हैं आपको उनको तैयार करके जाना है, ठीक है। फिर आते हैं हम लोग यूनिट फाइव में। तो यूनिट फाइव में यार बस ना मोस्टली दो या तीन ही क्वेश्चन बेसिक बनते हैं। आपका ये मतलब प्लस पॉइंट है आपको ट्वेंटी नंबर गेन करने का, ठीक है। तो यूनिट फाइव को तो आपको छोड़ के जाना ही नहीं है। बच्चे अक्सर क्या करते हैं, शुरुआत के कुछ यूनिट पढ़ लेते हैं, लास्ट वाली यूनिट को थोड़ा कम ध्यान देते हैं, लेकिन यही लास्ट वाली यूनिट आपका नंबर उठाती है, ठीक है। तो आपको ये लास्ट जो यूनिट फिफ्थ है इसको पढ़ के जाना है। Industrial application of mechatronics and advantage और डिसएडवांटेज, ठीक है। ये थोड़ा सा ना मतलब आप लोग के टेक्नोलॉजिकल लेवल का क्वेश्चन है और ये आपका जल्दी तैयार होगा, ठीक है। mechatronics के एप्लीकेशन, एडवांटेज और डिसएडवांटेज, ये आपके दस नंबर में आता है बिल्कुल, ठीक है। फिर types of sensor and types of transducers, sensor के कितने टाइप्स होते हैं और ट्रांसड्यूसर के कितने टाइप्स होते हैं, फिगर वाइज तैयार करके जाइएगा। अगर आपको कम पड़ रहा है, आपके पास कंटेंट कम है, तो आप गूगल पे देख के लिए दे जाइए, जितने भी सेंसर के कई सारे टाइप्स गूगल पे आपको मिल जाएंगे, ट्रांसड्यूसर के कई सारे टाइप्स विद डायग्राम, ठीक है। फिर gear and its types, gear के बारे में और उसके टाइप्स के बारे में, कितने टाइप्स के गियर होते हैं, ठीक है। Pressure control value and control value, इन दोनों में से कोई एक क्वेश्चन आपका इस बार आना कंफर्म ही कंफर्म है, ठीक है। फिर आते हैं concept of stress and strain and beam, ठीक है। जो भी स्ट्रेस और स्ट्रेन के जो भी कंसेप्ट हैं उसको आपको पढ़ के जाना है। फिर concept of strength of material for safe design, ठीक है, स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल के जो भी कॉन्सेप्ट हैं उसको पढ़ के जाना है। तो गाइज़ जो भी आपको इम्पोर्टेंट और भी किसी सब्जेक्ट्स पे बनवाना है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं with semester and subject code and subject name, ठीक है। तो मैं आपको ईज़िली बना के अच्छे से जो भी जितना होगा आप दे दूँगा, ठीक है, जितने भी मुझे important question लगेंगे। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, ठीक है। और आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आपको अगर ये पीडीएफ फॉर्म में चाहिए तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं लिंक प्रोवाइड ज़रूर करा दूँगा, ठीक है। सो thank you दोस्तों।